26 सितंबर 2022 से नवरात्री का प्रारंब हो रहा है इस दिन देवी दुर्गा की पूजा के साथ साथ उनके नौरूपों की पूजा करने का विधान है इस दोरान व्रतधारी मंत्रों के उचारन के साथ तो कहीं व्रतधारी दुर्गा सब्तशती का पाठ करने का संकल्प लेते हैं मारकंडी पुराण में सब्तशती पाठ का वर्णन आता है माना जाता है दुर्गा सब्तशती का पाठ का संकल्प लेना बहुत कठिन है और इससे जुड़े कुछ नियमों के बारे में जानकारी होना भी परमावशक है नहीं तो आपको पाठ करने का पून फल प्राप्त नहीं होगा श्री दुर्गा सब्तशती ग्रंथ चार वेदों की तरह ही एक अनाधी ग्रंथ है साथ सो श्लोक वाली दुर्गा सब्तशती की तीम भाग में महाकाली, महालक्ष्मी और महासरसुती नाम के तीम चरित रहे माना जाता है कि अगर नौ दिनों तक श्रद्धा पूर्वक शुद्ध चित्त होकर यानि शुद्ध मन से दुर्गा सब्तशती का पाठ किया जाए तो ना केवल सभी संकर दूर हो जाते हैं बलकि नौ दिनों में रखी कोई भी मनो काम ना पूर्ण होती है जोतिश शास्त्र के आनुसार अगर आप ही दुर्गा सब्तशती का पाठ करने जा रहे हैं तो सबसे पहले कुछ नियमों को अवश्य चाल ले दुर्गा सब्तशती के पाठ को प्रारंब करने से पहले गणेश पूचन करें तत पश्चात नवरात्री में स्थाबित कलश की पूजा प्रारंब करें और आखिर में नवगरह और जियोती पूचन करें सदैव लाल कपड़ा पिछाएं और श्री दुर्गा सब्तशती की पुस्तक को उसमें लपीटें, शुद्ध आसन पर इस पुस्तक को रखें, माथे पर भस्म, चंदन या रोली लगा कर, पुर्वा बिमुख होकर तत्व शुद्धी के लिए चार बार आजमन करें बताते, श्री दुर्गा सब्तशती के पाठ में कवज, अरगला और कीलव के पाठ से पहले शापो धार मंत्र का पाठ करना जरूरी माला जाता है। मानेता है कि दुर्गा सब्तशती का हर मंत्र, ब्रह्मा, वशिष्ट, विश्वामित्र ने शाफित किया है। शापो धार के बिना दुर्गा सब्तशती के बार्धे निश्वल हो जाते हैं और व्रत्यों को कोई भल नहीं मिलता। कुछ लोग एक ही दिन में दुर्गा सब्तशती का पाठ पूरा करने का प्रयास करती हैं। ऐसा बिलकुल भी ना करें। क्योंकि जोतिश के अनुसार एक दिन में पूरा पाठ कभी नहीं करना चाहे। एक दिन केवल मध्यम चरितर का और दूसरे दिन शेश दो चरितर का पाठ करना चाहे। यदि एक दिन में पाठ ना हो सके तो एक, दो, एक, चार, दो, एक और दो अध्यायों को क्रम से साथ दिन में पूरा कर सकते हैं। श्री दुर्गा सब्टशती के पाठ प्यारंभ करने से पहले और बात में नवारन मंत्र ओम, एं, हीं, क्लीं, चामुंडाय, विच्चे का पाठ करना अनिवारे होता है। अगर आपका संस्क्रिट का उचारन शुत है, तो ही श्री दुर्गा सब्टशती का पाठ करें, क्योंकि गलत उचारन का लाभ नहीं है। इसलिए उत्तम है आप इस पाठ का हिंडिय अनुवार पढ़ें, पाठ करती समय, चित्त शांत रखें, जोड से या उतावले होकर इसका पाठ कभी मकरें। श्री दुर्गा सब्टशती के पाठ के बाद कन्या पूजन अवश्य करें। श्री दुर्गा सब्टशती के प्रथम, मध्यम और उत्तर, चरित्र का क्रम से पाठ करने से सभी मनों काम नाय कूरी होती है। शास्त्रों में इसे महा विद्याक्रम कहा जाता है, माना जाता है जैसे ही आप दुरका सब्धशती का पाट प्रारंब करते हैं, वैसे वैसे आपके समस्त शत्रों का नाश हो जाता है, साथ ही महालक्ष्मी की प्राप्ति होती है, ध्यान रखे, देवी पुरान में पूजन और विसर्जन का समय प्रातह काल बताया क्या है और भूल कर भी रातरी में घड़ स्थापना ना करें ऐसा करना वर्चत है तो मित्रों सब तो शती का पाट करने से पहले इन बातों का अवश्य घ्यान रखें आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा अपनी राई कमेंट में अवश्य बताए इस जानकारी को ज्यादा से ज्यादा भक्तों तक पहुंचाएं मा दुरिका आप सब का कल्यान करेंगी